बिस्मिल्लाइ रामानि राहिम रभी श्राहली साद्धी वैसिरली यामरी पाउटू लुगदा तुम्हें लिसान ही आपका गौली सदाक लाहुल अजीम असलाम लीकुम डियर स्टूडेंट्स तुड़े 15 अगस्ट 2021 डे इस सेटरड़े लेक्शन नमबर हमारा 27 क्लास 3 सब्जेक्ट मैट्स डारिय अपनी जल्दी से नोट का ले वर्ड प्रॉब्लम्स पेज नमबर 82 पे जो है पेजन नमबर 2 से लेके 6 तक नोट बुक पे हम स्वाल करेंगे तो जल्दी से पेज नमबर 82 पेचन करें पेज नमबर 82 वर्ग और दी साम्स, राइटिंग कंप्लीट स्केटमेंट्स हमने कंप्लीट स्केटमेंट्स बनानी है पिर सॉल्म करना है तो जो पेजन नमबर 2 है यो हम देखते हैं one notebook contains 75 pages एक notebook है उसके pages कितने है 75 how many pages are there in 32 notebooks इसी तरह कि अगर 32 notebooks होंगी तो उनके कितने pages होंगे तो आपने एक बात हमेशा याद रखनी है कि अगर एक चीज की price दी हुई हो उसके pages है या इस तरह से कोई भी चीज एक चीज की दी हुई हो आपके पास तो आपने उसी तरह कि ज्यादा चीज की वह मलूम करनी हो तो हम हमेशा multiply करते हैं जैसे देखे इधर one notebook की pages दिये हुई है न तो इसी तरह कि 32 notebooks के हमने pages मलूम करने है one इधर कम है न एक ही मलूम दिये हुई है और हमने ज्यादा की मलूम करने है तो हम multiply करेंगी how many pages are then 32 notebooks 32 notebooks के कितने pages होंगे यह हमने मलूम करना है तो हम 75 को multiply करेंगे 32 के साथ अब हम 75 को multiply करेंगे 32 के साथ और आपको पता है कि हम पहले 2 को 75 से multiply करेंगे और second step में हम 3 को 75 से multiply करेंगे तो पहले हम 2 को उरते हैं 2510 10 का 0 1 हमने इदर convert कर दिया 2714 1 एड़ किया तो 15 आ गया हमारे पास अब हमारा second step स्टार्ट हो रहा है तो second step में हम पहले 0 इदर लिखेंगे और फिर हम multiplication स्टार्ट करेंगे 0 हमने लिख दी आप 3 को 5 से multiply करते हैं 3515 15 का 5 हमने इदर लिखा 1 इदर ये जो दूसरे था convert किया था उसको क्रास आप लगा दे के गलती ना लगे ये इसका 15 का 1 इदर आ गया 5 हमने लिख लिया 3721 और 1 एड़ किया तो 22 आ गया अब हम इनको एड़ करेंगे 0 का 0 और 5 और 5 10 0 इदर 1 convert कर दिया 2 और 1 3 और 1 4 2 का 2 आ गया तो हमारे पास कितने pages आगे 2400 अगर एक notebook के 75 pages है तो 32 notebooks के कितने pages होंगे 2400 pages अब हम 4 questions देखते हैं there are 225 bars of soap in a box एक box में soap के कितने bars है 225 how many bars are there in a dozen boxes dozen boxes में कितने bars होंगे तो dozen एक दरजन को कहते है dozen लिखा है एक दरजन को कहते है एक दरजन में 12 things होती है 12 चीज़ें होती है one dozen mean 12 things या 12 one dozen mean 12 तो हमने देखना है कि 12 boxes में कितने bars आप soap होंगे पहले भी आपको बताया कि अगर एक चीज़ की दी हो उन्होंने price या कीमत जो भी एक चीज़ का बताया हुआ हो और हमने ज्यादा चीज़ों की मलूम करनी हो तो हम multiply करते हैं एक box में कितने bars आप soap के 225 और dozen boxes में कितने होंगे यह हमने मलूम करना है mini statement हम बनाते हैं bars of soap in a box 225 how many bars are there in dozen boxes यह हमने मलूम करना है 225 को हम multiply करेंगे 12 के साथ क्यूंकि one dozen mean 12 पहले हम two के साथ करेंगे two five zero ten zero हमने लिखा one convert का दिया two two zero four और one एड़ किया five आगया two two zero four अब second step में हम पहले zero लगाएंगे फिर multiplication स्टार्ट करेंगे one five zero five one two zero two one two zero two अब एड़ करेंगे zero का zero आगया five five ten zero लगाए one convert का दिया four or one five or two seven two का two आगया तो हमारे पास dozen boxes में कितने बार्स आप सोब है two thousand and seven hundred two thousand and seven hundred बार्स ये सारे question आपने ऐसे ही करने है three five six ये सारे two से लेके six ताख आपने अपनी notebook पे solve करने है ऐसे ही mini statement बिणानी है have a nice day अलाव प्याव।